Welcome students, आज हम पढ़ेंगे कॉन्करेंट प्रोसेस। कॉन्करेंट प्रोसेस के लिए आपको सबसे ज़रूरी जो है वो ये है कि एक एग्जाम्पल के तौर पर अगर मैं बात करूं, एक पाइपलाइन प्रोसेस को एग्जाम्पल को आप इमेजिन करिए कि मान लीजिए कोई एक टास्क है, जैसे मान लीजिए Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, ये हफ्ते के जो दिन है, इसमें होता ये है कि एक्चुअल में ये एक स्टोकास्टिक प्रोसेस होती है। होता ऐसा ये है कि मंडे जब पूरा ख़त्म हो जाएगा तब ट्यूसडे चालू होगा, और जब ट्यूसडे ख़त्म हो जाएगा तब वेंसडे चालू होगा। सेम गोज विद थर्सडे, कि थर्सडे इंतजार करेगा वेंसडे के ख़त्म होने का। तो इसमें है कि चक्कर के जो हमारा सैटरडे है, जो हमारा वीकेंड है, बड़े देर में आएगा, मतलब पूरे 5 दिन गुजारने के बाद आएगा। तो प्रोसेस के अंदर भी कुछ ऐसा ही होता है कि कॉन्करेंट प्रोसेसिंग जो है वो एक ऐसा कंप्यूटिंग मॉडल है जिसके अंदर क्या होता है कि बहुत सारे प्रोसेसर एग्जीक्यूट कराते हैं इंस्ट्रक्शंस को और साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट कराते हैं उसकी परफॉर्मेंस को बेटर करने के लिए, मतलब एक साथ उसकी परफॉर्मेंस को बेटर करने के लिए एक साथ इंस्ट्रक्शन के जो पोर्शंस हैं उनको फटाफट सॉल्व कराते हैं। क्योंकि होता क्या है कि इंस्ट्रक्शन की जो चेन होती है वो पाइपलाइन की तरह होती है। वो इस तरह से पाइपलाइन होती है कि अगर इंस्ट्रक्शन 1 है, I1 वो कंप्लीट होगा तो I2 चालू होगा, फिर I3, ऐसे करते करते चालू होगा तो बड़ा टाइम लग जाएगा। तो हमें एक इंस्ट्रक्शन को ही कितना सारा टाइम देना पड़ेगा। इसलिए अगर मान लीजिए हम इनके टास्क को, इन इंस्ट्रक्शन के टास्क को अगर सब टास्क में डिवाइड कर लें, और सब टास्क में डिवाइड करने के बाद अगर हमारे पास प्रोसेसर एक से अधिक हैं तो हम अलग अलग प्रोसेसर को टास्क दे दें वो और काम कर लें वो। मतलब ये शायद मेरे ख्याल से ये वही एग्जाम्पल होगा जिसमें आपको अलग अलग चीज़ों को करके, जैसे कोई एक मैनेजर होता है कंपनी में तो वो क्या करता है, अपने नीचे जितने भी उसके टीम लीड्स होते हैं उनको टास्क तोड़ के दे देता है, फिर वो टीम की तरह काम करते हैं, अपने अपनी टीम में टास्क परफॉर्म करते हैं और वापस उसको सेग्रीगेट कौन करता है, मैनेजर करता है। तो यहाँ पे कंकरेंट प्रोसेसिंग जो है वो एक ऐसा मॉडल है जो कि बहुत सारे प्रोसेसर, एक से अधिक प्रोसेसर आपके पास लगे हुए हैं और वो इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करा रहा है साइमल्टेनियसली, और साइमल्टेनियसली एग्जीक्यूट, ये शायद मेरे ख्याल से आपने एजाइल प्रोसेस सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग पढ़ा होगा, तो ऐसा ही होता था उसमें कि SRS generate होती है, उसके बाद फिर एनालिसिस, और ये वाटरफॉल मॉडल की जो कमी थी कि एक टेस्टर जो है उसका इंतजार करना पड़ेगा तब तक कोड ना लिखा जाए। नहीं, ऐसा नहीं है। एजाइल प्रोसेस कहती है कि जब जिस दिन कस्टमर ने आपको प्रोडक्ट दिया उसी दिन से चालू हो जाइए। तो यहाँ पे यही है कि testing team, designing team, analysis वाली टीम सब एक साथ पैरेलल जैसे काम करती है, वैसे यहाँ पे भी हमारा Operating System ये काम करवाता है कि अलग अलग प्रोसेसर जुड़े हुए हैं, वो सारे के सारे प्रोसेसर कॉन्करेंटली काम कर रहे हैं और एक साथ उसको टास्क को परफॉर्म कर लेते हैं। अच्छा, ये काम जो है ये कैरिड आउट होता है सिक्वेंशियली अगर सिंगल प्रोसेसर है। मान लीजिए सिंगल प्रोसेसर है तो भी ये काम होता है, लेकिन थोड़ा सा उसके लिए फिर थोड़ा सा टेक्निक थोड़ी अलग है।
अब कॉन्करेंट प्रोसेस जो है इसको सिंक्रोनस बोला जाता है अगर मान लो पैरेलल प्रोसेसिंग इसके साथ जुड़ी हुई है तो, मतलब पैरेलल प्रोसेसिंग को ही अगर देखा जाए तो ये पैरेलल प्रोसेसिंग ही है। और हम लोग अपने ज़माने में एक सब्जेक्ट पढ़ते भी थे parallel processing and distributed computing, तो उसके अंदर का टॉपिक सबसे पहले यही आता था Concurrency. तो Concurrency अचीव करने के लिए आपको पैरेलल प्रोसेसिंग करनी पड़ेगी और पैरेलल प्रोसेसिंग के अंदर आपको ये समझना पड़ेगा कि अलग अलग तरह से जैसे आपको टास्क आए हैं, अगर इंस्ट्रक्शन आए हैं तो उसको किस तरह से एक साथ परफॉर्म की करवाया जाए और जल्दी जल्दी। मान लो अलग अलग प्रोसेसर है तब तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन अगर सिंगल प्रोसेसर पे आप काम कर रहे हो तो वो कॉन्टेक्स्ट स्विचिंग इतनी स्पीड में करता है कि आपको ऐसा लगता है, ऐसा आभास होता है कि Concurrency हम हो रही है Concurrency, जबकि एक्चुअल में वो सीक्वेंशियली होता है। तो ये दो चीज़ें जो हैं ये हमारे अगले जो टॉपिक्स हैं उसमें आएंगी कि ये रियल Concurrency और वर्चुअल Concurrency क्या होता है। तो देखते रहिए videos. Thank you so much.